Hello students, आज हम एक नया chapter पढ़ेंगे, Food and fun. खाना और मज़ा तभी होता है जब हम सब एक साथ मिलकर हम खाना खाते हैं, तो हम उसको एंजॉय भी करते हैं। ठीक है, तो चलिए chapter शुरू करते हैं। Tring, the door bell rang. दरवाजे की घंटी बजी ट्रिंग करके। When Manpreet open the door she saw Divya and Swastik there. जब मनप्रीत ने दरवाज़ा खोला तो उसने देखा दिव्या और स्वास्तिक वहाँ पे खड़े हैं। She called out excitedly, Gurnoor look who has come. उसने गुरनूर को बुलाया, देखो गुरनूर कौन आया है। एक्साइटेडली मतलब उत्सुकता से। गुरनूर केम रनिंग, गुरनूर दौड़ कर आई। When she saw her friends she hugged them happily. जब गुरनूर ने देखा कि उसके फ्रेंड्स आए हैं तो वो बहुत खुश हुई और उनसे वो उसने उन्हें गले लगा लिया। When did you come from the hostel या बोर्डिंग स्कूल, हॉस्टल को बोर्डिंग स्कूल भी कहा जाता है। Just yesterday. Where are your parents? We want to meet them, Swastik said. Swastik ने पूछा कि तुम हॉस्टल से कब आए? तो उसने कहा कि कल ही मैं आई। वेयर are your parents, तुम्हारे पेरेंट्स कहाँ हैं, हम उनसे मिलना चाहते हैं, स्वस्तिक ने गुरनूर से कहा। They are at the gurdwara. तो गुरनूर ने कहा कि वो तो गुरुद्वारा में है। गुरुद्वारा ऐसी जगह है जहाँ पे सिख, सिख के जो, जो पूजा करने जाते हैं, जैसे हिंदू जाते हैं टेंपल में, उसी तरह से सिख गुरुद्वारा में जाते हैं। ठीक है, वर्शिप करने के लिए सिख जाते हैं गुरुद्वारा में। We were about to go there too, हम भी जाने वाले हैं। गुरनूर रिप्लाइड, मतलब हम भी जाने वाले थे, अभी हम भी जाने वाले थे। गुरनूर ने जवाब दिया। ओह good, we will also come with you said Divya. Divya ने कहा ये तो बहुत अच्छी बात है, हम भी तुम्हारे साथ आएंगे। You come home only in the vacations, do you like staying in your hostel? You must be missing your parents, Gurnoor asked. Gurnoor ने पूछा कि तुम तो वेकेशन में ही आती हो घर में, जो बोर्डिंग में रहने वाले बच्चे होते हैं वो घर में तभी आ पाते हैं जब वेकेशंस होते हैं। ठीक है, जैसे इस तरह की जो स्कूल्स होते हैं, स्कूल्स में क्या होता है, हर दिन बच्चे घर आ पाते हैं, लेकिन जो बोर्डिंग स्कूल्स में रहते हैं वो हर दिन नहीं आ पाते, सिर्फ वेकेशंस में ही वो घर पर आ पाते हैं। तो गुरनूर ने पूछा क्या तुम्हें हॉस्टल में रहना पसंद है? स्टेइंग इन your hostel, क्या हॉस्टल में रहना पसंद है? You must be missing your parents, तुम अपने पेरेंट्स को बहुत मिस करती होगी, है ना। तो दिव्या ने कहा we do miss them, हाँ हम तो मिस करते ही हैं उन्हें, but hostel life is fun, लेकिन हॉस्टल में रहना बड़ा मज़ेदार होता है। Even if we don't always like the food, हालांकि हमें हमेशा Food पसंद नहीं होता है, We enjoy eating together with all the children, लेकिन हर मतलब हम सभी इंजॉय करते हैं एक साथ खाना, हम एक साथ सभी बच्चे जो खाते हैं हम इसे इंजॉय करते हैं। You know when someone in our hostel gets home made food we all rush to their rooms. क्या तुम्हें पता है जब कोई भी हॉस्टल में किसी के भी घर से कभी घर का बना हुआ खाना आता है तो हम दौड़ के सब दौड़ कर उसके रूम में पहुँच जाते हैं। That food finishes within minutes, मिनटों में वो फूड फिनिश हो जाता है। स्वास्तिक सेड लाफिंगली, स्वास्तिक हंसते हुए बोली, क्योंकि घर से बना हुआ जो खाना आता है तो सभी बच्चे मिस करते हैं अपने मम्मी का, मम्मी के हाथ से बना हुआ खाना। तो जैसे ही किसी के रूम में ऐसा होता है कि घर से कोई बना हुआ खाना आता है तो सब बच्चे दौड़ कर चले जाते हैं और मिनटों में उस खाने को फिनिश कर देते हैं। ठीक है, तो do you study in a boarding school, ये आपके लिए क्वेश्चन है कि क्या आप बोर्डिंग स्कूल में पढ़ते हैं? अगर हाँ, इफ़ यू डू नॉट, अगर नहीं पढ़ते, try to talk with someone who goes to a boarding school and find out. तो अगर आप नहीं बोर्डिंग स्कूल में पढ़ते हैं तो ऐसे किसी से बात कीजिए जो बोर्डिंग स्कूल में जाता हो और पता लगाइए in what ways is boarding school different from other schools. Boarding schools दूसरे स्कूल से कैसे डिफरेंट है? बोर्डिंग स्कूल दूसरे स्कूल से डिफरेंट है क्योंकि बोर्डिंग स्कूल्स में बच्चे वेकेशंस में ही अपने घर आ पाते हैं, लेकिन जो दूसरे स्कूल्स हैं उनमें बच्चे हर दिन अपने घर आ पाते हैं। ठीक है, बोर्डिंग स्कूल्स में बच्चे एक साथ मिलकर एक हॉल में बैठकर खाते हैं, मज़े से रहते हैं, लेकिन स्कूल में रहना नहीं होता है। स्कूल में एक वक्त होता है जब स्कूल ओवर हो जाता है तो घर लौट कर आना पड़ता है। ठीक है, what kind of food do they get there, किस तरह का खाना उन्हें मिलता है? उन्हें हर एक तरह का ही खाना मिलता है जिस तरह का खाना बनाया जाता है वहाँ पे। Where do the children sit and eat in the boarding school? Boarding school में बच्चे कहाँ पे बैठते हैं, कहाँ पे खाते हैं? बोर्डिंग स्कूल में बच्चे एक हॉल में, एक बड़ा सा हॉल होता है, वहीं पर सारे बच्चे एक साथ बैठते हैं और वहीं पे खाना खाते हैं। Who cooks food for the children in the boarding school? कौन खाना पकाता है बोर्डिंग स्कूल में? जो कुक होता है वही खाना पकाता है। Who serves the food? तो फूड सर्व करने के लिए अलग से स्टाफ होते हैं। Who washes the vessels? Vessels को जो बर्तन होते हैं उन्हें धोने के लिए भी अलग से स्टाफ होते हैं, सेपरेट स्टाफ होते हैं। Do the children miss home made food sometimes? क्या बोर्डिंग स्कूल में बच्चे होम मेड खाना मिस करते हैं? हाँ, ज़रूर करते हैं। बच्चे जो है उनका, हर बच्चे का अपना एक फेवरेट खाना होता है जो उनकी मम्मी के अलावा और कोई नहीं बना सकता, और मम्मी के हाथ का खाना कौन नहीं मिस करता है ना। तो would you like to go to a boarding school? क्या तुम्हें बोर्डिंग स्कूल जाना पसंद है? अगर पसंद है तो क्यों पसंद है? ठीक है, ये आप अपने से करेंगे। एट द गुरुद्वारा, अब गुरुद्वारा में हमें गुरुद्वारा की कुछ बातें यहाँ पे बताई गई है। गुरुद्वारा क्या होता है? गुरुद्वारा एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे सिख जो होते हैं वो वर्शिप करने जाते हैं, ठीक है। The children chatted all the way to the gurdwara. बच्चे बात करते हुए गुरुद्वारा जा रहे थे, तो बच्चे बातें करते हुए जा रहे थे। There they covered their heads, वहाँ पे जाकर उन्होंने अपने सर को ढका। गुरुद्वारा में सभी अपने सर को ढकते हैं। They went into kitchen of the gurdwara, और वो गुरुद्वारा के किचन में पहुँचे। It was very huge, ये बहुत बड़ा था kitchen. A lot of activity was going on there, बहुत सारे काम हो रहे थे, बहुत सारी एक्टिविटीज़ हो रही थी किचन में। Food was being cooked in huge vessels, जो खाना पकाया जा रहा था वो बहुत बड़े बड़े बर्तनों में पकाया जा रहा था, क्योंकि बहुत सारे लोगों का खाना एक साथ पकाया जा रहा था, है ना। तो बहुत सारे लोगों के लिए बहुत बड़े बर्तन की ज़रूरत होगी। ऑन वन साइड, एक तरफ तो चना और उड़द दाल बॉयल हो रहा था, उबल रहा था, ठीक है। और इन अनदर वेसल, और दूसरे बर्तन में the cauliflower and potato vegetable was being made, जो कलीफ्लावर है, जो फूल गोभी और आलू की सब्ज़ी बनाई जा रही थी। There is your papa Gurnoor, let us go and meet him, Swastik said. Swastik ने कहा कि देखो वहाँ पे है तुम्हारे पापा गुरनूर, चलो हम जाएं और उनसे हम आ, मिल कर आते हैं। हम मीट हिम मतलब उनसे मिल कर आना, चलो हम उनसे मिलते हैं। तो what are you doing here, Manjeet Singh was happy to see the children. Manjeet Singh जो कि गुरनूर के पापा हैं, वो बच्चों को देखकर बहुत खुश हुए और उन्होंने पूछा, आ, तुम सब यहाँ पे क्या कर रहे हो? Uncle can we also help in the kitchen? तो स्वस्तिक ने कहा कि अंकल क्या हम भी आपकी किचन में हेल्प करें? What are you preparing, आप क्या पका रहे हैं, क्या बना रहे हैं? स्वस्तिक आज स्वस्तिक ने पूछा। मंजीत सिंह सेड, मंजीत सिंह ने कहा, I am preparing kadha prasad, मैं कढ़ा प्रसाद बना रहा हूँ। It takes a lot of effort to roast the flour in ghee in this big kadhai. तो कढ़ा प्रसाद बनाने के लिए जो फ्लावर होता है या जो आटा होता है उसको रोस्ट करना पड़ता है घी में, ठीक है। उसको घी में रोस्ट करके फिर उसको हलवे की तरह बनाया जाता है, उसे ही कढ़ा प्रसाद कहा जाता है। This is a kind of halwa isn't it, ये एक तरह का हलवा है, है ना। When will you add sugar in it, Divya asked. Divya ने पूछा तो आप इसमें शुगर कब ऐड करेंगे? They saw Manpreet mother and rushed to meet her. उन्होंने मनप्रीत की मम्मी को भी देखा और भाग कर उनसे मिलने गए। दिव्या आज, दिव्या ने पूछा, what are you doing aunty, आप यहाँ आप क्या कर रही हैं आंटी? बेटा we are rolling chapatis to bake them in this tandoor. तो मनप्रीत की मम्मी ने कहा कि बेटा हम जो रोटियां बेल रहे हैं और इस तंदूर में हम उसे बेक कर रहे हैं या सेक रहे हैं। So many chapatis at one go. तो उन्होंने पूछा, बच्चों ने पूछा क्या इतने सारे रोटी एक साथ? दिव्या वॉज सरप्राइज, दिव्या बहुत सरप्राइज हो गई। Can I help, क्या मैं हेल्प करूँ? Sure, come and try, here everyone can help but wash your hands first, replied aunty. Aunty ने कहा हाँ ज़रूर आप हेल्प कर सकते हो, यहाँ हर कोई अपने अपने तरह से हेल्प करता है, लेकिन पहले जाओ और अपने हाथों को धो लो, ठीक है। Next Divya wash her hands and join the group near the tawa. Divya ने अपने हाथों को धोए और जो सब रोटियाँ वहाँ पे बेल रहे थे, रोटियाँ सेक रहे थे, उस ग्रुप में उसने ज्वाइन किया, जो कि जो सारे ग्रुप तवा के पास थे, ठीक है। तवा में रोटियों को सेका जा रहा था। तवा वॉज वेरी हॉट, तवा बहुत गर्म था। She started applying ghee on the chapatis as they were being taken out of the tawa. और उसने, दिव्या ने जो रोटियाँ जो निकाली जा रही थी, गर्मा गर्म जो रोटियाँ निकाली जा रही थी, उसमें घी लगाना शुरू किया, ठीक है। जैसे ही तवा से वो रोटियाँ निकलती, दिव्या उन पर घी लगाती। Swastik wondered aloud, who brings all the material to cook so much food. Swastik बहुत ही हैरान हुई ये देखकर और उसने पूछा कि इतने सारी चीज़ें कौन लाता है खाना पकाने के लिए, ये जो फूड बनता है, ये जो कुक हो रहा है, इसके लिए इतने सारी चीज़ें कौन लाता है। वो बहुत हैरान हो गई ये सब देखकर। One of the ladies answer, उसमें से एक लेडी ने, एक औरत ने जवाब दिया, everyone here contributes in some way or the other. हर कोई यहाँ पे कंट्रीब्यूट करता है किसी ना किसी तरीके से। जैसे कोई मटेरियल लाता है, सम अरेंज फॉर मटेरियल, कोई चीज़ें लाता है बाज़ार से, मान लो सब्ज़ी वगैरह लेकर आया, कोई कोई मनी देता है, कोई पैसे दे देता है, and others help in the work. और आ, कोई कोई ऐसे भी होते हैं जो काम में मदद करते हैं। तो हर कोई अपने तरीके से मदद करता है। So Swastik, how do you like it? So Swastik, तुम जो हेल्प कर रही हो, तुम्हें कैसा लग रहा है? Have you ever cooked before? क्या तुमने कभी खाना पकाया है इससे पहले? टीज्ड मनप्रीत, मनप्रीत ने उसे चिढ़ाया। No, but I am enjoying working with everyone. नहीं, लेकिन मुझे बहुत मज़ा आ रहा है सबके साथ काम करने में। सेड स्वास्तिक, स्वास्तिक ने कहा। We hardly realised how all this food, chapatis, rice, halwa, dal and vegetable got prepared so fast. हमें ये पता ही नहीं चलता, बड़ी मुश्किल से हम समझ पाते हैं या हमें पता ही नहीं लगता कि किस तरह से इतने सारे खा इतना सारा जो खाना है, जैसे चपाती, राइस, जो चावल है, हलवा है, दाल है, वेजिटेबल है, ये किस तरह से इतनी जल्दी पक जाता है या पकाया जाता है या तैयार किया जाता है। आफ्टर अरदास, अरदास होती है जो सिख पूजा करते हैं उसे अरदास कहा जाता है। अरदास के बाद कड़ा प्रसाद डिस्ट्रीब्यूट किया गया। Kadha prasad was distributed. Some of the boys quickly laid out daris in the veranda. और कुछ जो लड़के थे वो जल्दी से दरी लेकर आए। दरी जो हम नीचे बिछाते हैं उसमें बैठा जाता है, वरांडा में लेकर आए, बड़े से बरामदे में लेकर आए। And all the people sat down in rows to have langar, और सभी एक लाइन में बैठ गए और लंगर, ताकि वो लंगर में लंगर का मज़ा ले सके। लंगर जिसमें सभी एक साथ बैठते हैं और एक साथ ही खाते हैं, ठीक है। गुरुद्वारा में सब लोग एक साथ बैठकर एक साथ खाते हैं, उसे लंगर कहा जाता है। Some people served food and other served water. कुछ लोग खाना सर्व कर रहे थे, परोस रहे थे, कुछ खाना परोसने का काम कर रहे थे और कुछ पानी दे रहे थे। Everyone ate together, और सभी एक साथ सभी ने खाना खाया। After finishing food everyone picked up one's own plate. खाना फिनिश करने के बाद, ख़त्म करने के बाद सभी ने अपने अपने प्लेट्स को उठाया and put it in a big drum, और बड़े से ड्रम में उन्होंने प्लेट्स को रखा। पीपल who were serving, जो सर्व कर रहे थे, जो लोग परोस रहे थे या दे रहे थे, एट इन द एंड, उन्होंने सबसे आखिर में खाया। They clean the place and wash the utensils, उन्होंने जगह को साफ किया और बर्तनों को धोया। तो talk about it, the cooking and eating together in a gurdwara is called langar. तो जो कुक होता है, एक साथ खाना पकाना और एक साथ खाना, गुरुद्वारे में जब एक साथ खाना पकाया जाता है और एक साथ खाया जाता है उसे लंगर कहा जाता है। Have you ever eaten in a langar, क्या तुमने कभी लंगर में खाया है? जब अगर खाया है तो कहाँ खाया है और कब खाया है, ये आप लिखेंगे, ठीक है। तो how many people were cooking and how many were serving the food there, कितने लोग आपने, अगर आप लंगर में, आप गुरुद्वारे में गए हैं और आप लंगर में भी आप रहे हैं तो आप ये देखकर आप यहाँ पे लिखेंगे कि कितने लोग वहाँ पे खाना पकाते हैं और कितने वहाँ पे सर्व करते हैं। तो अगर हॉल बड़ा है तो कम से कम तीस से चालीस लोग वहाँ पे कुक करते होंगे और कम से कम उतने ही सर्व भी करते होंगे, है ना। Are there other occasions when you have eaten with many people, क्या दूसरे ओकेशंस कुछ ऐसे हैं जहाँ पे आपने बहुत सारे लोगों के साथ एक साथ खाना खाया होगा? हाँ बिल्कुल, जैसे शादियों में, जैसे त्योहारों में हम बहुत सारे लोग एक साथ ही बैठकर मिलजुल कर खाते हैं और इन्जॉय करते हैं, है ना। वेयर एंड व्हेन, कब और कहाँ पे, कहाँ पे और कब आपने एंजॉय किया या खाया एक साथ, आप इसको खुद ही लिखेंगे। Who cooked, किसने खाना पकाया था, एंड सर्व द फूड, किसने परोसा था फूड को, आ, ये सब आप अपने तरीके से लिखेंगे। तो ये है लंगर का जो, आ, जो आपको फ़ोटोज़ दिख रही है। Different scenes from a gurdwara langar, langar के डिफरेंट सीन्स हम देख सकते हैं यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे सभी एक साथ मिलकर खाना पका रहे हैं, दिख रहा होगा यहाँ पे। यहाँ पे देखिए रोटियाँ बनाई जा रही है, ये सभी सब्जियाँ भी साइड बाय साइड काटी जा रही हैं, दाल। यहाँ पे देखिए कितने लोग एक साथ मिलकर खाना पकाने का काम करते हैं। और जब ये देखिए ये है लंगर, जब सभी लोग एक लाइन में बैठते हैं, यहाँ पे देखिए एक लाइन में बैठा गया है, यहाँ पे भी देखिए कितने एक लाइन में बैठते हैं तो बैठकर खाना खाते हैं तो उसे लंगर कहा जाता है, ठीक है। तो खाना एक साथ खाना पकाना और एक साथ खाना, अगर गुरुद्वारे में आप देखते हैं कि एक साथ खाना पकाया जा रहा है, बहुत सारे लोग एक साथ खाना पका रहे हैं और एक साथ खा रहे हैं, तो उसे लंगर कहा जाता है, ठीक है। तो इसी के साथ आज का chapter हम यहीं पर फिनिश करते हैं। मिलते हैं हम एक नए chapter के साथ। बाय बाय बच्चों।